लोग बोलते हैं बाबा जो तुम नोजवानों को भड़काते हो तो क्यों नी भड़काऊ उनोजवानों को एक बाँ बताओ पूरे देश के इतिहास में आज तक एक भी 50 साल के बुजुर्ग का नाम बताओ जिसको फांसी हुई हो हुई क्या एक का नाम बताओ यह दिली में सोनिय गांधी से लेकर यहां के मुक्ही मंत्रि तक एक का नाम बताओ जिसको फांसी हुई हो मैं रिटींट कर रहते जन्हीं पूछा पूरे देश-मंने देश को आजय दिली लेकिन एक का नाम जिसको अंग्रे जोने फासी दियो अंग्रे जोने को लाठी नहीं खाई डंडे नहीं खाए केवल मक्षन और अंडे खाए है लेकिन समस्या है इस देश का नोजवान भगत सिंग क्यो नहीं बनना चाता इस देश का नोजवान शिवाजी क्यों नहीं बनना चाता इस देश का नोजवान फासी क्यों नहीं खाना चाता नोजवान को गाली देना असान है लेकिन कहूंगा दोस्तों पूरे जीवन में महात्मा गंधी ने कभी एक डंडा खाया बोलो हाँ या ना नहीं खाया, जिन्होंने पूरे जीवन में डंडर नहीं खाया, उनके नाम से हमने एक से लेकर एक हजार तक के नोट चलाए, लेकिन जिस भकस्टी ने फासी खाई, उसके नाम से हमने सोका नोट का चित्र नहीं छापा, हमने शिवाजी के नाम से पचास का चित्र नहीं छापा और सामप्रदाइक तक ये बात नहीं है ये शिवसना के मंच से खड़े होकर कहना चाहता हूँ इस बात को अश्फाक उल्ला की कुर्बानी भूलना हम पाएंगे क्योंकि लोग सीधा अरूप लगाते हैं तुम तो मुसल्मान ची खिलाप हो तुम सामप्रदाइक हो तो एक बात कहना चाहता हूँ आज इस पुर्णितिती के अउसर पर कि अश्फाक उल्ला की कुर्बानी भूलना हम पाएंगे जब अश्फाक उल्ला का लड़ रहा था आज़ादी के मेदान में तो मुल्लों ने समझाय था कठ मुल्लों ने अरे अश्फाक क्यों इस के जान देते हो तुम तो मुसल्मान हो तो अश्फाक उल्ला काने कहा था कुछ आर्जू नहीं है बस आर्जू यहीं है रख दे कोई जरासी खाके बतन कफन में मर गया अश्फाक उल्ला खा लेकिन मुसल्मान के नाम से बोट लेने वालों ने आज तक अश्फाक उल्ला खा के नाम से दस रुपे का नोट नहीं चलाया अन देश के लर्कियां जुट मत बोलना पूछना अपनी अपनी बच्चीओं से क्यों लऑ जियात के चकर हiation बजाती हैं लक्षो भास नहीं बनना चाती जीजा भास नहीं बननना तो दोस्तों मैं तो एक बात किता हूँ सरकार नोट भगत सिंग के नाम से चलाए या ना चलाए हमारे दिलों में छपना चाहिए या नहीं कितने लोग तैयार हैं तैयार हो एक बात क्यों आप लोग जानी रहे वापस यार मैं चक्रव 25 परसेंट निकल जाओ निकलोगे क्या अच्छा सुनो देखो एक बाता हूँ जब भगत सिंग को फासी दी जा रही थी मैं शब्दू बोल रहा हूँ मैं जब बोलता हूँ मंच से कारण समझ लेना मेरी जितनी प्रदर्शनियां सब विद्शों में लगती है राजू निवल जी से बात चले थी बाबाजी आपक कि फेक घूल दी तो कारण समझना दोस्तों जब महत्मा गंदी ने लाड इर्ण से बातचित की थी समझोता हुआ था तो लोगों ने का था महात्मा जी भगत सिंग किसी की जान नहीं दिये संस्ट भवन के कोने में बम फेका है किसी देखती पर नहीं पेका आप भगत तो महात्मा गंडे ने एक बात करना चाहता हो अगर बहत इनकवादी थे तो में भी आतंकवादी हूं और इसे आतंकवादी देश के कोने कोनें कोनें पेदा करना चाहता हूं ऑगत शिळक्साइब तो अफजल और कसाप जैसे आतंकवाधी दिखाई तो बोलो देश के नाम पे आतंकवाधी बनना चाहते हो अभी तक लोग मजब के नाम पर आतंकवादी बने जातियों के नाम पर आतंकवादी बने हाला कि आतंक का मतला यह नहीं कि बंब लेकर निकल जाना मारो किसको मारो को देशवासी को मारो किया लेकिन कम से कम वोट किसी को मारो मत मारो अपने स्वार्थ को मार लेना जब कभी वोट देने जाओ तो जाती देखकर वोट मत देना